बनाईए इस वीकेंड पनीर के बॉंडे जिसमें हरी मेच और हरे धनीय का फ्लेवर जबरदस्त लगता है हमने घर का ही दूद फाड़ के पनीर बनाया है दूद को डालेंगे पैन में और उसमें विनेगर डालके हलकी गैस पे उसको पका लेंगे इससे बड़ा मुलायम और डेलिशस पनीर बनता है मसलिन कलोथ में पनीर को छान के थोड़ी देर के लिए लटका देंगे हमने कुकर में आलू भी उबलने के लिए रख दिये हैं ये बॉंडे बनने वाले हैं बहुत ही जबरदस्त पनीर को अब हम निकाल लेंगे एक बॉल के अंदर और उसको दोनों हातों से थोड़ा क्रमपल कर लेंगे पकोड़े खाखा कर अगर हो गए हैं बॉर तो इस वीकेंड बनाए बजर बट्टू जैसे पॉंडे पनीर के अंदर डाल दीजिए बरिक कटा प्याच हरी मेश धनिया बना लेजिए इसके गोल गोल गोले उपले आलु में नमक, मेश और आमचोर डाल कर डाल देंगे हरा धनिया और हरी मेर्च इनमें भी मैश कर लेंगे अब ब्रेट का पीस हलका सा पानी में डुबो के बाहर निकाल लीजिए रख दीजिए उसमें आलू और उसके उपर पनीर गोल-गोल बॉंडे बना लीजिए बस गर्मा गरम तेल में इनको डालते जाए और उल्टा पुल्टा करकर अच्छा क्रिस्पी होने तक सेख लीजिए देखिए क्या जबर्दस्त बन रहे हैं डीपॉल्स के फेमस बॉंडो से इंस्पार्ड ये रेस्पी बहुत ही जबर्दस्त है देखिए हमारे बॉंडे बिलकुल हो गये हैं गोल्डन ब्राउंड इस पार वीकेंड पे बनाएए ये जबर्दस्त बॉंडे और इंज्वाई कीजिए बारिश का मौसम